हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ जो plan शेयर करने जा रहा हूँ, इसका जो प्लॉट साइज है thirty one feet in width into thirty seven feet in length. ठीक है, ये रहा हमारा प्लॉट का साइज, प्लॉट का एरिया साइज। ठीक है, तो इसमें मैंने एक टू बी एच के वाला house plan ड्रॉ किया हूँ जो ईस्ट फेस का रहेगा, ईस्ट फेस। तो मैंने ऑलरेडी ये plan ड्रॉ कर लिया हूँ। अभी मैं इसे वॉल फिलिंग करूँगा, डोर्स वगैरह विंडो वगैरह सब कुछ मार्किंग करूँगा और आगे आपको डायमेंशन के साथ एक एक करके डिटेल्स में बताते जाऊँगा। तो पहले मैं इसे वॉल फिलिंग कर लेता हूँ। ठीक है, तो मैं पहले जितना वर्टिकल वॉल है plan का ये सब मैंने फिलअप कर दूंगा, जो हमारा नौ इंच का रहेगा। यहाँ पे मैंने हमारा जो मेन मकान है, मेन घर है, यहाँ पे मैंने सारे के सारे वॉल को नौ इंच का रखा हूँ। बस टॉयलेट बाथरूम का दीवार को मैंने पाँच इंच का रखा हूँ और बाकी सब सारी दीवार को मैंने नौ इंच का रखा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने सारे वॉल को ब्लू कलर में कलर करते जाऊँगा और जो टॉयलेट का बाथरूम का दीवार है, जो पाँच इंच का दीवार रहेगा, उसे मैंने पिंक कलर में कलर करूँगा। आगे आपको एक एक करके डिटेल्स में बताऊँगा। ठीक है, तो plan के बारे में डिटेल्स में जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, ताकि आप लोगों को plan के बारे में सही से सटीक से पता चल सके। ठीक है, ये जो plan बना रहा हूँ, ये plan एक सब्सक्राइबर का रिक्वायरमेंट को बेस करके बना रहा हूँ, जिसने मेरे को अपना Plot Area दिए थे। ठीक है, और बाकी जो डाटा दिए थे उस डाटा को बेस करके पूरा के पूरा plan बना रहा हूँ। लेकिन जो सब्सक्राइबर ने मेरे को कमेंट किए थे उसमें उसने अपना रिक्वायरमेंट नहीं बताया था क्या रिक्वायरमेंट है। तो मैंने मेरे हिसाब से एक अच्छा plan बनाने के लिए ट्राई किया हूँ और आशा करता हूँ कि सब्सक्राइबर को ज़रूर पसंद आएगा ये plan. ठीक है, तो मैंने सारे नौ इंच के दीवार को कलर कर लिया। यहाँ पे मैंने पीछे की तरफ टॉयलेट कम बाथरूम रखा हूँ, तो इसका दीवार मैंने पाँच इंच का रख दिया हूँ यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे मैंने पिंक कलर में कलर कर दूंगा पाँच इंच का दीवार को। हो गया। इसके बाद क्या करूँगा, ग्रीन कलर में विंडोज और वेंटिलेटर जितने मैंने छोड़ा हूँ इसे मैंने कलर करूँगा कि आपको आसानी से पता चल सके कि ये सब वेंटिलेशन पर्पज में छोड़ा गया है। ठीक है, और यहाँ पे भी वॉल नहीं रहेगा, ऊपर में छत रहेगा, Porch है ये, तो मैं ग्रीन कलर कर दिया इसे भी। इसके बाद हम डोर्स बनाएंगे। ये रहेगा हमारा मेन डोर। मेन डोर मैंने यहाँ पे चार फीट का छोड़ा हूँ। ठीक है, और बाकी जितने डोर्स हैं ये तीन फीट का रहेगा। टॉयलेट का बाथरूम का टू फीट फाइव इंच। ऐसे मैंने जो स्टैंडर्ड साइज रहता है इसी हिसाब से मैंने डोर्स वगैरह बनाया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पीछे की तरफ टॉयलेट कम बाथरूम रखा हूँ, इसलिए पीछे की तरफ एक दरवाज़ा लगाया हूँ बाहर जाने के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा plan. अभी मैं इस plan के बारे में आगे आपको डिटेल्स में बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल में नया है या अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलो इस plan के बारे में आगे मैं आपको डिटेल्स में बताता हूँ। घर के आगे की तरफ है हमारा ईस्ट की दिशा, घर के पीछे की तरफ है वेस्ट, लेफ्ट साइड में आएगा नॉर्थ की दिशा मकान का, और साउथ साइड में जो राइट साइड में आएगा साउथ की दिशा, ठीक है। इसके बाद हमारा जो मेन रोड रहेगा ये ईस्ट की तरफ रहेगा, क्योंकि ये हमारा ईस्ट फेस, ईस्ट फेस का प्लॉट है, तो ईस्ट की तरफ हमारा फेस मेन रोड आएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारा जो विड्थ है ईस्ट की तरफ वेस्ट की तरफ ये है thirty one feet plot, plot का, और लेंथ है नॉर्थ की तरफ और साउथ की तरफ में ये हमारा थर्टी सेवन फीट लेंथ में हो गया। तो ये जो प्लॉट है इसके तीनों तरफ, इधर और इधर तीनों तरफ पड़ोसी का मकान है, पड़ोसी का घर है, तो हम यहाँ इधर वेंटिलेशन छोड़ नहीं सकते। ऐसे ही हमने साउथ की तरफ भी वेंटिलेशन नहीं छोड़ सकते, विंडो छोड़ नहीं सकते। और पीछे की तरफ वेंटिलेशन के लिए हमने कुछ एक्स्ट्रा पर्पज रखे हैं, जहाँ पे हमने ओटीस छोड़े हैं, डक्ट छोड़े हैं, कुछ एरिया छोड़े हैं, ठीक है। ओपन टू स्काई, यहाँ पे छत नहीं रहेगा हमारा प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। तो इसका चौड़ाई रहेगा पाँच फीट पाँच इंच का। ये हम दूसरा पर्पज में यूज करेंगे, इसे बाद में आपको बताऊंगा। और ऐसे ही आगे की तरफ मैंने डेढ़ फीट का लेंथ में पूरा हमारा जितना चौड़ा है इतना पूरा लेंथ में डेढ़ फीट का आगे की तरफ छोड़ा हूँ स्पेस, ताकि हमारा घर का जो छज्जा आगे की तरफ सनसेट निकलेगा तो सेफ्टी रहेगा, पूरा घर को सेफ्टी दिलाएगा हमारा ये स्पेस। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा रहेगा एंट्रेंस, एंट्रेंस, ठीक है। हम घर को एंट्री करेंगे, घर को एंट्री करने के बाद हमको एक Porch मिलेगा, ठीक है। Porch हम ओपन बारंडा कहते हैं, बारंडा भी कहते हैं लोग। तो इसे हम बाइक पार्किंग के लिए भी यूज कर सकेंगे। जितना एरिया है यहाँ पे हम लोग बाइक वगैरह भी पार्किंग कर सकेंगे, ठीक है। तो बाइक पार्किंग भी रहा ये हमारा एरिया। इसका जो चौड़ाई रहेगा ये छः फीट रहेगा और लेंथ में रहेगा तेरह फीट का। लेकिन हमने आगे की तरफ डेढ़ फीट का स्पेस छोड़े हैं, तो हमारा यहाँ से यहाँ तक की जितना Plot Area है यहाँ तक रहेगा सात फीट छः इंच का। तो बाइक वगैरह पार्किंग करने के लिए बड़ा सा आपको स्पेस मिल गया। इसके बाद ये रहा हमारा यहाँ पे मेन डोर। यहाँ से हम घर को एंट्री करेंगे तो बड़ा सा एक हॉल मिलेगा। ये हॉल है हमारा drawing cum dining hall.
डाइनिंग हॉल। इसका जो डायमेंशन है, चौड़ाई में दस फीट और लेंथ में रहेगा लगभग बीस फीट का, उन्नीस फीट नौ इंच का, लगभग बीस फीट का, ठीक है। रेक्टेंगुलर शेप में रहेगा। इसके बाद यहाँ पे मैंने सीढ़ी बनाया हूँ छत के ऊपर जाने के लिए। छत जाने के लिए ये रह जाएंगे ऐसे, फिर ऐसे टर्न करेंगे हम, लेफ्ट टर्न, फिर लेफ्ट टर्न करके छत के ऊपर जाएंगे। तो यहाँ पे सीढ़ी का चौड़ाई जो तीन फीट का रखा हूँ मैंने, आप चाहे तो साढ़े तीन फीट भी रख सकते हैं क्योंकि सात फीट का स्पेस है पूरा। और इधर पूरा लास्ट में जाएंगे, जब घर को एंट्री करके राइट तरफ देखेंगे तो ये एक छोटा सा Puja room है। Puja room इसका चौड़ाई रहेगा पाँच फीट तीन इंच और लेंथ रहेगा छः फीट का, ठीक है। और एंट्री करके लेफ्ट की तरफ देखेंगे तो ये कॉर्नर पे रहा हमारा Kitchen, क्योंकि ये पूरा plan मैंने वास्तु के हिसाब से पूरा बनाया हूँ। इसका चौड़ाई रहेगा आठ फीट और लेंथ रहेगा नौ फीट का, नौ फीट, ठीक है। और यहाँ पे आपको सीढ़ी के नीचे बहुत सारे रेक वगैरह बना के आप स्टोरेज एरिया बना सकते हैं, बहुत सारी स्टोरेज मिल जाएगा आपको यहाँ पे सामान वामान रखने के लिए। और इसके बाद <clears throat> ये रहा हमारा एक Bedroom. Bedroom इसका चौड़ाई रहेगा बारह फीट और लेंथ रहेगा तेरह फीट का, बड़ा सा रूम है। और इसके बाद यहाँ पे आपको एक मिल जाएगा तीन फीट का आर्च, आप चाहे तो यहाँ पे डोर भी लगा सकते हैं। तीन फीट का आर्च मिल जाएगा बाहर जाने के लिए पूरा सीधा स्ट्रीट। और इसके राइट की तरफ एक Bedroom, ये हमारा plan का दूसरा Bedroom है। इसका चौड़ाई रहेगा बारह फीट और लेंथ रहेगा बारह फीट। ये एक बारह बाय बारह का Bedroom है। और हम जब सीधे स्ट्रेट आएंगे तो बाहर की तरफ ये जो स्पेस मिला है ये हम Work Area के हिसाब से यूज करेंगे। Work Area मतलब जहाँ जिस पर हम एक टेप वगैरह लगा के बर्तन उर्तन धोने के लिए काम करते हैं, और पीछे की तरफ जो कपड़ा वपड़ा सुखाने के लिए भी, वो साफ करने के लिए भी काम आएगा ये स्पेस, ठीक है। ज़रूरत है तो यहाँ पे एक टॉयलेट बना के इसके साथ आप अटैच भी कर सकते हैं, अटैच टॉयलेट कम बाथरूम कर सकते हैं। और ये रहा हमारा कॉमन टॉयलेट कम बाथरूम, जिसका चौड़ाई रहेगा चार फीट दस इंच और लेंथ रहेगा सात फीट का, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा plan. आशा करता हूँ आपको मेरा ये plan, मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो एक लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। Thank you.